आज महाराष्टर के ग्रह मंत्री ने जो बैठक बुलाई थी उस बैठक में न जाने का फैसला उस पर बहिश्कार करने का फैसला उने किया इसका कारण पिछले तीन-चार दिनों में महाराष्टर में जिस प्रकार से गयर जिम्यदा राना पद्धती से पुलीस का उपयोग करते हुए विरोधी पार्टी के लोगों को जान से मारने की हरकत की गई प्रयास किया गया इसके बाद सववाद के लिए जगा कहां बश्ती है हमारा तो मानना ये है कि हिटलर शाही से संगर्श होता है सववाद नहीं होता और अगर इस प्रकार की प्रवूत्ती यहां पर चलेगी तो हम भी उसका मुकाबला करेंगे हमने मुंबई महानगर पालिका के भ्रष्टाचार के खिलाफ पोल-खोल यात्रा निकाली रोज इनके भ्रष्टाचार को हमने उजादर किया कैसे इन्होंने मुंबई को यूटा ये जन्ता के सामने लाया तो हमारी यात्रा पर हमले हुए हमारे एमेलेस पर हमले हुए हमारे नेताओं पर हमले हुए और इतना ही नहीं तो किरिट सुमया विपक्ष की ओर से करारा अमला उद्धर सरकार पर देवेन पर्णमिस का ये साफ तोर पर कहना है किया राजप्ता का माहौल महराश्ट में बना हुआ है और यही देखने को मिला है नमनीत राणा के केस में और वैसे भी हम ग्रह मंत्री के बैठक में जाकर क्या करेंगे क्योंकि उस बैठक में मुख्य मंत्री तो उपस्ति थी नहीं है और यह सारी चीजे मुख्य मंत्री जी के इशारे पर चल रही है तो फिर यह बैठक से निकलने वाला क्या है इतना इनए तो एक विधायक इनडिपेंडेंड़र और एक सांसर इनडिपेंडेंडेंडर यह लोग इतना ही अनौंस करते हैं कि मुख्य मंत्री के विवास हुआ है यह देश द्रूखों गा कि राजद्रउखों गा तो हम मेंसे हर व्यक्ती ये राज दुरुह करेगा हम सारे के सारे हरुमान चालिसा भूलेंगे और अगर सरकार में हिम्मन है तो सरकार हमारे उपर राज दुरुह का गुना लगा कर दिखाए लेकिन यह बात यहां तक नहीं रुकती है इल्ली गली उनको आरेस को किया ही जाता है इस प्रकार के अलग अलग गुना तो लगाए जाते ही है लेकिन अभी अभी जो खबर आई है उनको पुलीस कस्टडी में मिस्ट्रीट किया गया उनको नीची जात का बचा बता कर उनके साथ दुर्विरुभर किया गया उनको पीने का पानी तक नहीं दिया गया एक महिला सांसत को बॉश्रूम जाने के लिए भी पर्मिशन नहीं दी गई इस प्रकार से बदले की धावना से महाराठ में इससे पहले हमने कभी कारवाई भी देखी हम तो महाराठ को पूरोगा में कहते हैं लेकिन महाराठ में ऐसे अहंकारी लोग आज सत्ता में हैं कि जो अपने अहंकार के मद में लोग तंत्र को भूल कर लोग तंत्र को पेरो तरे दबा कर लोग तंत्र को कुचल कर अपना रात चलाना चाहते हैं मैं उनको चेतावनी देना चाहता हूँ, हम संघर्ष करेंगे, हम डरते रही हैं, आप हमारे जान पर हमला करेंगे, तब भी हम आपका भ्रष्टाचार बाहर निकालेंगे उनको कहना चाहता हूँ, कि आपके हमलों को वैसा ही जवाब देना हमको आता है, जिस प्रकार से आप हमारे साथ, व्योभर कर रहे है, आप तो पुलीस के भरोसे कर रहे हैं, पुलीस को साथ में लिकर कर रहें लिकिन हम ऐसे जवाब देगे हम लोग तंत्र में विश्वास रखते हैं इसलिए हम चूप हैं लिकिन अगर पुलीस भी सरकार के साथ मिलकर हमारे उपर हमला करेगी तो यह समझ रेना चाहिए कि केरल में और बंगाल में हमारे सैक्डों लो साथ के भुमिया है और यहां हमारी ताकत भी उतनी है और इस प्रकार का जो दुर्वेवार इस सरकार की और से हो रहा है ऐसे समय हम ग्रह मंत्री की बैठक में नहीं जा सकते इसलिए हम नहीं गए जहां तक लाउड स्पीकर का सवाल है हमारी भूमिका स्पष्ट है सुप्र सुप्रीम कोट और हाइपोट के आदेशों का पालन होना चाहिए जिस समय पुराणे जमाने में हम भी देवी के नवरात्र में राध भर जगराता करते थे हम भी गड़ेश जी के समय देर राध तक कारेकरम करते थे लेकिन सुप्रीम कोट में जब से निर्ण दिया कि रात को दस बजे के बाद लाउड स्पिकर नहीं चलेगा और केबल पंधराधी इसकी छूड दी जाएगी तब से लेकर हमने दस बजे के बाद हमारे कारेकरम बंद कर दिये तो अगर सुप्रीम कोट के आदेश का पालन हिंदू समाज करता है तो देश के सभी समाजों ने सुप तो इस सरकार की जिम्मेवारी है कि सरकार उनके ओपर कारवाई करें अधिया जालेला नाही है तो अधिया प्रटिक्टिया है आज हमसे डेलीगेशन हों सेकरेटर ना भिटला है मी स्वता होंसेकरटर ना पत्र दिला करण केंदर सरकारने जनना सुरक्षा पुरोलीईं त्याना जर सारसांचा सवुरक्षणा मारान होतसे तर कारवाई करणेछी जवाब दाड़ी ही तेंची है तेमलै बला विश्वास है कि होम सेकरेटरी येची दखल यून जय दोशी है तेंचावर कारवाई करतील कुपी चन पढ़ल करान मुर अल्ला धाला त्याही वेई करवाई करड़ा ताली ने त्याना जीव मानेचा प्रेत्न जाला त्याही वरी करवाई नाई है त्यामले एकुनाच